माधव सिंग को भूग तो आजकल भी अच्छी खासी लगती है बस फरक ये है कि खाने का मन नहीं होता जब इनसान अपनी बुद्धी और तजुर्वे को छोड़ कर किसी की गलत सलहा पे कदम उठाये तो पच्चतावा होना मामूली बात है परमुक सिंग वैसे तो बड़ा शांत आदमी है मगर आजकल उसको बहुत गुस्सा आता है किसी और पर नहीं, खुद पे जब इनसान अच्छी सलाहों को छोड़ कर खुद के ख्याली पुलाव पकाने बैट जाए और बाद में पच्चताए तो खुद पे गुस्सा आना तो बनता है न इसी गाओं के बल्वन भाई साब बड़े हस्मुख हुआ करते थे लेकिन आजकल अफसोस में है किसानों को देसी बाजरा बीज बेचने का अफसोस किसानों का नुकसान, मतलब इनका भी नुकसान लेकिन भाईया आज इस उदास गाओं में कोई तो है जिसने ना तो अपनी चलाई और ना दूसरे की खराब सलाह चलने दी अपनाया तो सिर्फ पंद्रा सालों का भरोसा भरोसा विज्ञान का बायर प्रुएग्रो 94 हाइबरिड बाजरा बीच चाहे सुखा हो या ताबर तोड़ बारिश की मार हो ये जेले बे असर ना पच्चताने का मौका दे तबी तो हर किसान भूमफिर के आए बस यहीं पर माईसा मुझे बास समझ बें नहीं आती कि जिस चौराणने चौालिस ने लोगों को 15 साल का भरूसा दिया है लोग उसे बदलने किया कुछ नया ट्राई करने की सोच भी कैसे सकते हैं और ये बात तो हमारे गाउं की भैसिया भी जानती है बायर प्रो एग्रो 94 जब ये समाधान तो पच्चताई क्यों किसान